हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं तो ठंडी हवाई चल रही है वहीं आज पश्चिमी राजसां के साथ जलो में दोपहर बात तेज आंदी चलने की चेतावनी मौसम दिबाप ने जारी की है इसका असर साथ जलो में देखने को दो सकता है करीब पचास किलोमेटर की स्पीड से चलने वाले हवाओं के साथ कहीं कहीं हलकी बूंदा बांदी भी हो सकती है इससे इन एरिया में पारा और नीचे गिरने की संभावना है जैपो मौसम केंदर के निदेश शक राधेशम शर्वा ने बताया कि पाकिस्तान से लगदे राजसान की उत्तरपस्चिमी एरिया के उपर एक साइकलोनिक सुक्रलेशन डेवलप हुआ है इसे आज जैसलमेर, बाडमेर, विकानेर, नागार, हनुमान, गड़, गंगानगर और चुरू जिलो में दुपहर की बाद आसमान में बादल छाने के साथ ही धूल भरी अंधर चलने की अशंका है इस दौरान हवाओं की स्पीट 40-50 किलोमेटर प्रती घंटा तक रह सकती है वहीं इन जिलों में कई-कई हलके दर्ज की बारिश या बूंदा बांदी होनी की भी प्रबल संभावना है अलकि शेश संभाग के जिलों में मौसम साफ रहेगा उन्होंने बताया कि इस सिस्टम का असर केवल आज ही बना रहेगा कल से प्रदेश में सभी जगा मौसम पूरी तरह साफ रहेगा जैसलमेट के रामगर में 6 गने बादल 10 शेहरों में 40 डिकरी सल्सियस से नीचे आया पारा इससे पहले मंगलबार को उत्तर भारत में सक्रिय तर्शी में विशोव के असर के कारण प्रदेश में कर अधिकान शेहरों में बादल शामे से पारा चार डिकरी सल्सियस तक नीचे आ गया इन शेहरों के अलाबा कल सबसे दिन का तापमान उदैपुर में 38.4 डिकरी सल्सियस दर्चुआ प्रदेश में प्रमुक शेहरों का तापमान शेहर अधिकतम 12 अपरेल न्यूनतम अजमेर 49.626.6 बील बाड़ा 48.2 अलवर 49.2 24.4 जैपुर 38.4 25 पिलानी 40.4 24.7 सीकर 38.5 27.5 खोटा 41.7 28.1 उदैपुर 38.4 19.2 बाड़ मेर 41.3 25.1 पाली 41.8 24.4 जैसल मेर 40.4 24.5 जोदपुर 38.6 25 बेकानेर 49 25.5 चूरू 41 25.7 गंगा नगर 42.8 24 धौलपुर 42.9 पिलानी नागार 49.8 24.8 तोंक 40 25.2 चितोरगड 49.9 17.3 सीरोही 49 24.8 करॉली 42.1 20.9 बाड़ा 40.3 25.9 जैगरू टेवी की बाड़ में से ठाकर राम एक बाल के रिपोटर 50.9 जाओड़ की बाल के बाल की की बाल के बाल के बाल के 7 व Soo Gowan 20.9 00 ho。